नमस्कार दोस्तों, जिसका डर था आखिरकार महाराष्ट्र में वही हो रहा है। भारतीय जनता पार्टी दो फाड़ हो गई है। वैसे तो बटेंगे कटेंगे के नारा वोटों के ध्रुवीकरण के लिए दिया गया था, लेकिन लगता है कि इसका शिकार खुद बीजेपी और एनडीए ही हो गई है। इस नारे पर उनके अंदर ही मतभेद उभर कर सामने आ गया है। बीजेपी नेता पंकजा मुंडे और अशोक चव्हाण के द्वारा इस नारे से खुद को अलग किए जाने के बाद अब अजीत पवार ने भी इस नारे को खारिज कर दिया है, तो देवेंद्र फडणवीस ने भी उन पर हमला करना शुरू कर दिया है। उप मुख्यमंत्री अजीत पवार ने कहा है कि महाराष्ट्र में बटेंगे तो कटेंगे नारे के लिए कोई जगह ही नहीं है। इस पर उनके सहयोगी देवेंद्र फडणवीस ने भी नाराजगी जताई और कहा कि नारे के बारे में अजीत पवार की समझ अभी भी उनके पूर्व सहयोगियों से प्रभावित है। सोचिए कितना बड़ा यहाँ पर सिरफुटव्वल है। 20 नवंबर को होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के नारे बचेंगे तो कटेंगे को लेकर अजीत पवार और फडणवीस के बीच दरार पैदा हो गई है। बटेंगे तो कटेंगे नारा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री और भाजपा के स्टार प्रचारक योगी आदित्यनाथ ने महाराष्ट्र में अपनी हाल ही की एक रैली में गढ़ा था। विपक्ष ने नारे में सांप्रदायिक संघ होने का आरोप लगाया है, जबकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसी महीने की शुरुआत में इसे बदलकर एक है तो सेफ है कर दिया गया था। इस नारे ने महाराष्ट्र सरकार में साथ काम कर रहे भाजपा नेताओं और सहयोगियों में बेचैनी पैदा कर दी है। शरद पवार के भतीजे एनसीपी के अजित पवार ने अपनी बात को बेबाकी से रखा है। उन्होंने हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान कहा कि मैं इसका समर्थन बिल्कुल भी नहीं करता हूं। मैंने ये कई बार कहा है कि ये महाराष्ट्र में काम नहीं करेगा। ये उत्तर प्रदेश, झारखंड या कुछ अन्य जगहों पर काम कर सकता है, लेकिन महाराष्ट्र में ये बटेंगे कटेंगे नहीं चलने वाला है। उनकी ये टिप्पणी राज्य भाजपा नेतृत्व को पसंद नहीं आई और उनके सहयोगी फडणवीस ने कड़ी प्रतिक्रिया व्यक्त की। फडणवीस ने कहा कि अजित पवार दशकों तक ऐसी विचारधाराओं के साथ रहे हैं जो धर्मनिरपेक्ष और हिंदू विरोधी रहे हैं। खुद को धर्मनिरपेक्ष कहने वालों में कोई वास्तविकता धर्मनिरपेक्षता नहीं है। वो ऐसे लोगों के साथ रहे हैं जिनके लिए हिंदुत्व का विरोध करना ही धर्मनिरपेक्षता है। उन्हें जनता के मूड को समझने में कुछ समय लगेगा। फडणवीस ने आगे ये भी कहा कि उनके पूर्व सहयोगी नारे में निर्हित संदेश को नहीं समझ पाए हैं। उन्होंने कहा कि ये लोग या तो जनता की भावनाओं को नहीं समझ पाए हैं या इस कथन का अर्थ नहीं समझ पाए हैं या कुछ बोलते समय शायद वो कुछ और कहना चाहते हैं।
भाजपा के दो प्रमुख नेता दोस्तों, पंकजा मुंडे और अशोक चव्हाण ने भी इस नारे को लेकर अपनी मतभेद साझा की और साफ तौर पर इस नारे को खारिज किया है। वहीं भाजपा के बड़े नेता गोपीनाथ मुंडे की बेटी पंकजा मुंडे ने कहा कि उनकी राजनीति अलग है और वो सिर्फ इसलिए इसका समर्थन नहीं करेगी क्योंकि उनकी पार्टी से किसी नेता ने ये कहा है। उन्होंने कहा कि एक नेता का काम इस धरती पर रहने वाले हर व्यक्ति को अपना बनाने का होता है, इसलिए हमें महाराष्ट्र में इस तरीके का कोई मुद्दा लेकर नहीं आना चाहिए। कांग्रेस से इस्तीफा देने के बाद फरवरी में भाजपा में शामिल हुए अशोक चव्हाण ने भी इस नारे का कोई औचित्य नहीं बताया है और ये अच्छा नहीं है, उन्होंने कहा है। मुझे नहीं लगता कि लोग इसे सराहेंगे। निजी तौर पर मैं इस तरीके के नारे के पक्ष में नहीं हूं। यानी कि एक एक करके योगी आदित्यनाथ के दिए गए नारे पर मोदी ने पहले ही इस नारे को बदल दिया, योगी आदित्यनाथ के नारे को साइड करके फेंक दिया। वहीं एक एक करके अब भाजपा के कई बड़े दिग्गज नेता इस नारे पर आपत्ति जाहिर करते हुए ये बता रहे हैं कि बटेंगे कटेंगे का नारा जो है महाराष्ट्र में देने लायक ही नहीं था और यहाँ पर इनका ये नारा चलने वाला ही नहीं है। तो आप सोचिए कि भाजपा में एक मोदी का खेमा चल रहा है तो दूसरा योगी का खेमा चल रहा है। फडणवीस अलग ही इस मुद्दे का अलग मतलब अलग मायने निकाल रहे हैं, लेकिन साफ-साफ लफ्जों में जो योगी आदित्यनाथ ने कहा था मंच से, उस नारे को कोई बदल कैसे सकता है और इसका मतलब कोई अलग कैसे निकाल सकता है। फिलहाल इस नारे को लेकर भाजपा में बेहद ही राड़ छिड़ा हुआ है। इससे पहले सीट बंटवारे को लेकर राड़ छिड़ा हुआ था, उसके बाद सीएम की कुर्सी को लेकर शिंदे का पत्ता काटना, ये कहकर कि चुनाव के बाद विचार विमर्श किया जाएगा कि कौन बनेगा अगला महाराष्ट्र का बीजेपी की तरफ से मुख्यमंत्री। ऐसे में आप साफ देख सकते हैं कि भाजपा में एक मत इस वक्त तो किसी का नहीं है। मोदी जी अलग राय रख रहे हैं, योगी जी अलग राय रख रहे हैं और हमारे अमित शाह तो अलग ही अलग लेवल का बयान दे रहे हैं। तो ऐसे में भाजपा की राह इन दिनों महाराष्ट्र के अंदर बहुत ही मुश्किल भरी दिखाई दे रही है, क्योंकि भाजपा को सुनने के लिए ना तो लोग इकट्ठा हो रहे हैं और ना लोगों की राय, निजी राय जो है वो बीजेपी के बयानों से संतुष्टि पा रही है। वो कह रहे हैं कि भाई बीजेपी में जिस तरीके के बयानबाजी चल रहा है उस बयान से हम खुद को अलग कर रहे हैं और जो राजनीति यहाँ पर करने की कोशिश की जा रही है उस राजनीति को तो फिलहाल महाराष्ट्र में कोई जगह नहीं दे रहा है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।